दोस्तों तो आज हम बात करने वाले हैं Pondicherry university 2016 MSc chemistry entrance paper solution का अपना पार्ट टू। पार्ट वन में जो है हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्टी तक ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, आप जाकर उसे देख लेना। तो आज हम पार्ट टू डिस्कस करेंगे। यहाँ पे देखो सबसे पहला क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, which of the following property is exhibit by electromagnetic radiation light in Compton effect. देखो कॉम्पटन इफेक्ट जो है मेनली आपको बताता है कि लाइट जो होता है ना behaves as a stream, stream of particle, okay, stream of particles, जिसमें जो कहा जाता है कि एनर्जी जो है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आपका फ्रीक्वेंसी होता है। तो यानी हम यहाँ पे क्या कह सकते हैं, पार्टिकल नेचर ऑफ लाइट के बारे में जो है मेनली ये बताता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, द डी ब्रोगली वेवलेंथ यानी लैम्डा पूछा गया है ऑफ एन इलेक्ट्रॉन ट्रेवलिंग जो है वन परसेंट स्पीड से जो है लाइट का एक परसेंट स्पीड से जो है वो ट्रेवल कर रहा है, तो उसके बारे में हमें यहाँ पे पूछा गया है, ओके। तो सबसे पहले देखो लाइट की स्पीड होती है three into ten to the power जो है एट होती है, ओके। तो इसका एक परसेंट कितना होगा, वन बाय हंड्रेड हो जाएगा, ओके। तो वन बाय हंड्रेड हो जाएगा, तो यहाँ पे जब आप सॉल्व करोगे तो कितना हो जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, यानी three into ten to the power जो है आपका यहाँ पे सिक्स आने वाला है। तो इतना स्पीड से जो है यहाँ पे ये ट्रैवल कर रहा है। अब देखो जब इतनी स्पीड से ये ट्रैवल कर रहा है तो अब हमें फाइंड करना है लेमडा की वैल्यू। तो कोई इसे आप नोट कर ले, ये आपका स्पीड है वी की वैल्यू, ओके। अब देखो लेमडा इज इक्वल टू होता है H by M V and H का वैल्यू क्या होता है six point six into ten to the power minus thirty four joule per second, जो भी वैल्यूज होती हैं, ओके, जूल पर सेकंड में लिख लेता हूँ, ओके। अब यहाँ पे देखो क्या है, मास की value nine point one into ten to the power minus thirty one, okay, into यहाँ पे velocity three into ten to the power six, okay. जब इसे आप कंप्लीटली सॉल्व कर लोगे ना, तो सॉल्व कर लोगे तो आपकी वैल्यू आएगी zero point two four one into ten to the power minus nine metre के करीब आएगी, ओके। अब देखो यहाँ पे क्या है, इसे आप क्या ले सकते हो, two forty one, okay, two forty one into ten to the power minus twelve metre and ये जो वैल्यू है ना ten to the power minus twelve metre, इसे आप बोल सकते हो एक पिकोमीटर। यहाँ जो ten to the power minus twelve होता है वो पिको के बराबर होता है, यानी two forty one picometre and ये जो वैल्यू आपके बराबर है वो आपका बराबर है टू फोर्टी थ्री पिकोमीटर के इक्वल, यानी अगर आप ऑप्शन नंबर यहाँ पे ए देखो तो इसके बराबर है, इसलिए आंसर हो गया ए। अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया है, विच ऑफ द फॉलोइंग जो है यहाँ पे बोला गया है कॉम्प्लेक्स जो है exhibit optical isomer. Optical isomer जो है कौन यहाँ पे एग्जिस्ट करेगा। तो सबसे पहला अगर आप देखो तो यहाँ पे ट्रांस यहाँ पे दिया हुआ है, ये आपका किस तरीके से कॉम्प्लेक्स है, M A four B two complex है। तो ये इस तरह के कॉम्प्लेक्स कभी भी आपके आइसोमेरिज्म ऑप्टिकल नहीं शो करते। जस्ट लाइक मान लो कि ये ए मैंने दे दिया, ओके, ये ए हो गया एंड ये हो गया एंड यहाँ पे जो है ये क्लोरीन को मैंने बी मान लिया, तो यहाँ पे बी एंड यहाँ पे बी, तो यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री है तो यहाँ ऑप्टिकल आएगा ही नहीं। या फिर मान लेता हूँ एक केस में मैं यहाँ पे बी को सिस में रख दिया, बी को मैंने यहाँ पे सिस में रख दिया, तो इस केस में भी जो है यहाँ पे ये ए हो गया, ओके। तो यहाँ पे इस तरीके से प्लेन यहाँ पे पास हो जाएगा, मतलब यहाँ पे भी जो प्लेन ऑफ सिमेट्री जो है आपका एग्जिस्ट करेगा, मतलब ये ऑप्टिकल नहीं शो करेगा, ओके। दूसरा एग्जाम्पल देखो, सिस में दिया हुआ है, ओके, उसी का जस्ट एग्जाम्पल जो ट्रांस था एंड यहाँ पे देखो सिस के लिए दिया हुआ है, ये ट्रांस मैंने बता दिया, सिस भी बता दिया। ऑप्शन सी देखो, ट्रांस जो है यहाँ पे C O E N whole two and यहाँ पे दिया गया है सी एल टू। देखो ये क्या दिया हुआ है, कोबाल्ट दिया हुआ है एंड ट्रांस में जो है ये, ये एन हो गया, ये एन हो गया, ओके, ये एन हो गया एंड देन ये एन हो गया, ये आपका ट्रांस में हो गया एंड ये आपका क्लोरीन एंड यहाँ पे क्लोरीन। देखो यहाँ पे भी प्लेन ऑफ सिमेट्री इस तरीके से प्रेजेंट है, क्लोरीन क्लोरीन आपस में रिफ्लेक्ट करेगा, मतलब ये नहीं देगा, मतलब अब तो कंफर्म ऑप्शन यहाँ पे डी देगा। कैसे देगा मैं बताता हूँ। ये कोबाल्ट हो गया, ओके, एंड यहाँ पे ये एन हो गया एंड यहाँ पे ये एन हो गया, ओके, एंड यहाँ पे ये मैंने एन ले लिया एंड यहाँ पे मैंने ये एन ले लिया, हो गया इस तरीके से। एंड यहाँ पे जो है ये क्लोरीन एंड ये क्लोरीन, तो यहाँ पे अब आप प्लेन ऑफ सिमेट्री निकालोगे तो प्लेन ऑफ सिमेट्री आपको यहाँ पे नहीं मिलने वाली है, ओके। यहाँ पे देखो प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ पे बिल्कुल भी प्रेजेंट नहीं है, मतलब ये आपका जो है ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड हो जाएगा, मतलब ये आपका यहाँ पे ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करेगा, इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर जो है डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। एंड अब हम लेते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। यहाँ पे देखो which of the following is an insulator, यहाँ पे इंसुलेटर कौन सा है, तो एक लाइन आपने जरूरी सुना होगा, carbon is behave as a insulator, okay, insulator की तरह बिहेव करता है, बट सिलिकॉन एंड जर्मेनियम जो है क्यों इंट्रिंसिक, ओके, इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की तरह जो है बिहेव करते हैं। इस तरीके से आपने क्वेश्चन सुना होगा, तो उसके पीछे के रीजंस होते हैं, लेकिन हमें यहाँ पे बस ये बात पूछा गया था कि क्यों यहाँ पे से जो है तीन मेटल में से कौन से हमारे इंसुलेटर है, तो कार्बन जो है हमारा यहाँ पे इंसुलेटर होता है। एंड दो चीज़ें आपको यहाँ पे पता चली, सिलिकॉन एंड जर्मेनियम जो है आपके इंट्रिंसिक जो है सेमीकंडक्टर्स होते हैं, यानी आंसर हो गया हमारा बी, ओके। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। इस क्वेश्चन को मैं यहाँ पे नहीं करा रहा हूँ, ओके, इस क्वेश्चन को नहीं करा रहा हूँ, मैंने सॉल्व करने की कोशिश की बट थोड़ी सी जो है यहाँ पे डाउट्स आ गए, इसीलिए मैं आपको रॉन्ग यहाँ पे आंसर की नहीं देना चाहता था, ओके। अब यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, कार्नोट साइकिल के बारे में पूछा गया है। एंड यहाँ पे अगर आपने थर्मोडायनेमिक्स से पढ़ा होगा तो यहाँ पे entropy, okay, entropy and temperature के बीच में जब ग्राफ प्लॉट करते हो तो इस तरीके से जो है एक रेक्टेंगल आता है। मेनली आपने जो है इस तरीके से ग्राफ देखा होगा, ओके, यहाँ पे मैं मिस्टेक कर दे रहा हूँ, ये कुछ इस तरीके का आपने ग्राफ देखा होगा, तो ये मेनली आपने देखा होगा, लेकिन टेम्परेचर एंड एंट्रोपी के बीच में जो है यहाँ पे, ओके, ये आपका रेक्टेंगल शेप का होता है, तो इसे याद रखना, यहाँ पे आंसर हो जाएगा बी। अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम लेते हैं अपने, ओके, देखो यहाँ पे क्या दिया हुआ है, identify the product form in the following reaction. तो यहाँ पे देखो सबसे पहले C S three O H दिया हुआ है एंड यहाँ पे जो है कोई भी हीट मेंशन नहीं, मतलब हम यहाँ पे ये कह सकते हैं कि यहाँ पे जो है आपका एलिमिनेशन नहीं होने वाला है। क्या नहीं होने वाला है, एलिमिनेशन बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो यहाँ पे होगा सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। सबसे पहले क्या होगा, ये क्लोरीन लीव कर जाएगा, तो क्लोरीन लीव कर जाएगा ओके तो यहाँ पे देखो कार्बोकेटाइन टू डिग्री है मतलब यहाँ पे एस एन वन हो सकता है। अब देखो ये हो गया इस तरीके से। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, ये तो इस तरीके से प्रेजेंट है, लेकिन ये जो है आपका बेंजाइलिक प्रेजेंट है, तो यहाँ से जो है एक हाइड्रोजन इस तरीके से यहाँ पे ट्रांसफॉर्म हो जाएगा। अब देखो ये आपको क्या देगा, ये इस तरीके से जो है कंपाउंड दे देगा। यहाँ पे इस तरीके से जो है यहाँ पे एक हाइड्रोजन हमने शिफ्ट कर दिया एंड यहाँ पे कार्बोकेटाइन फॉर्म हो गया। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में आपका जो है C S three O H attack करेगा। क्या अटैक करेगा, C S three O H इस तरीके से जो है अटैक करेगा इस तरीके से यहाँ पे। एंड अटैक करने के बाद में जो है आपका फॉर्म हो जाएगा यहाँ पे कंपाउंड, ये कुछ इस तरीके का। यहाँ पे ये हाइड्रोजन ओके एंड यहाँ पे O C S three okay C S three O C S three इस तरह से कंपाउंड फॉर्म हो जाएगा, यानी जो कंपाउंड आपका फॉर्म हुआ है ऑप्शन डी में ये ऑप्शन दिया हुआ ओके ये कंपाउंड जो आपका ऑप्शन डी में दिया हुआ है, इसलिए आंसर हो जाएगा इसका डी हो जाएगा। एंड यहाँ पे देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, ये क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन दिया हुआ है, the major product form in the following reaction आपको पूछा गया है। तो यहाँ पे देखो एम सी पी पी दिया हुआ है, एम सी पी पी क्या करता है, इपॉक्सीडेशन करता है। ओके ये इपॉक्सीडेशन करता है, तो यहाँ पे मेनली ये इपॉक्सीडेशन करता है, तो हम खुद से ही जो है यहाँ पे कुछ स्टीरियो केमिस्ट्री मान लेते हैं, इसे हम इस तरीके से रहने देते हैं। ओके अब यहाँ पे ये डबल बॉन्ड है एंड यहाँ पे ये इस तरीके से ओके, लेकिन इसमें हम हमें क्या करना है, इपॉक्सीडेशन करना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेते हैं हम इस तरीके से जो है अपवर्ड में प्रेजेंट है। ओके ये इस तरीके से जो है अपवर्ड में इस तरीके से इपॉक्सीडेशन हो गया है एंड यहाँ पे डाउनवर्ड में जो है ये मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है। अब देखो यहाँ पे नेक्स्ट में एन ए एस एच है, यानी यहाँ पे जो है एन ए एस एच यानी एस एच माइनस का जो है अटैक होना है, तो एस एच माइनस का अटैक होगा आपका इस कार्बन पे एंड ये बॉन्ड जो है यहाँ पे मैं ब्लू कलर शो करता हूँ, देखो ये बॉन्ड इस तरीके से जो है ब्रेक कर जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ पे जो है इपोक्साइड रिंग ऊपर है, मतलब यहाँ पे अटैक जो होगा ये आपका मेनली डैश से अटैक होगा। किससे होगा, डैश से आपका अटैक होगा यहाँ पे। ओके तो यहाँ पे अगर आप देखोगे ओके तो ये आपका कुछ इस तरीके से आने वाला है ये डबल बॉन्ड एंड यहाँ पे जो है डैश से आपका अटैक होगा एस एच एंड ये जो है आपका ओके ये आपका सी एस थ्री इस तरीके से प्रेजेंट हो जाएगा एंड यहाँ पे जो है ये इस तरीके से ओ एच फॉर्म हो जाएगा, यानी O H C S three के स्टीरियो केमिस्ट्री से एस एच जो है डाउन द ग्रुप चला जाएगा, यानी ऑप्शन जो है आपका बी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अब एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे मैं आपको बताने भूल गया, यहाँ पे देखो इपॉक्सीडेशन हुआ तो आपने कहा होगा कि इसमें इपॉक्सीडेशन क्यों नहीं हुआ, इसमें क्यों हुआ। देखो इपॉक्सीडेशन क्या होता है ना, मेटा जो है आपको पर क्लोर यहाँ पे जो भी बेंजोइक एसिड दिया हुआ है, तो मैं आपको यहाँ बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे देखो जो यहाँ पे पर एसिड होता है ना, तो ये, ये जो होता है ये इलेक्ट्रोफिलिक होता है। ओके इलेक्ट्रोफिलिक होता है एंड इलेक्ट्रोफिलिक होने के कारण जो है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज़्यादा होती है वहाँ पे ये अटैक करना चाहता है। एंड यहाँ पे देखो यहाँ पे जो है कोई भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, तो सिर्फ जो है यहाँ पे वन अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है, वन अल्फा हाइड्रोजन प्रेजेंट है। बट यहाँ पे देखो ये थ्री अल्फा हाइड्रोजन एंड यहाँ पे टू एंड यहाँ पे जो है आपका two, three two five two seven alpha hydrogen total present है, यानी यहाँ पे जो है इपॉक्सीडेशन हो सकता है बिकॉज यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी जो है इस डबल बॉन्ड पे जो है ज़्यादा है, इसीलिए यहाँ पे जो है हमारा आंसर हो जाएगा बी। ओके अब हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को लेते हैं ओके यहाँ पे देखो unacceptable wave function need not need to be जो है ऑलवेज क्या नहीं होना चाहिए। देखो साई का जो वैल्यू होता है ना सिंगल वैल्यू हो सकता है फाइनाइट हो सकता है कंटिन्यूस होता है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ऑलवेज जो है नॉर्मलाइज वेव फ़ंक्शन हो। इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन है बी ओके अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे लेते हैं। Which one of the following is most acidic सबसे ज़्यादा एसिडिक कौन है? तो सबसे पहले जो है एसिडिक कौन होगा? जिसमें जो है एस कैरेक्टर जो है, जिसमें एस कैरेक्टर सबसे ज़्यादा होगा, उसे हम एसिडिटी ज़्यादा कहेंगे। देखो, एक नॉर्मल बात बताता हूँ ओके कोई भी जैसे कंपाउंड है, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट बात है परसेंटेज एस कैरेक्टर जो है परसेंटेज एस कैरेक्टर जिसमें सबसे ज़्यादा होता है, वो सबसे ज़्यादा एसिडिक होता है। तो यहाँ पे ammonia and N two S two four S two N two H four को अगर आप यहाँ पे भूल जाओ तो यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एच टू एस जो है ना एंड यहाँ पे पी एच थ्री जो है ना, ये दोनों आपके ड्राइगो है। क्या है? ये आपके ड्राइगो है। एंड इन दोनों में जो है हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता है। ओके हाइब्रिडाइजेशन नहीं होता, जिसके कारण जो है इनका एच जो है ना, ये कंप्लीटली जो है हंड्रेड परसेंट एस में होते हैं। हंड्रेड परसेंट जो है आपका यहाँ पे एस में होता है। एंड लेकिन इन दोनों के केसेस में अगर आप बात करोगे ओके तो यहाँ पे अगर आप बात करोगे ना पी एस थ्री का hydrogen and H two S का हाइड्रोजन में जो है एच टू एस का हाइड्रोजन ज़्यादा एसिड होता है because ये ऑक्सीजन फैमिली से बिलोंग करता है ओके एंड यहाँ पे भले यहाँ पे बोथ में जो है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट है बट दोनों में कंपेयर करोगे तो एच टू एस वाले में जो है आपका ज़्यादा एसिडिटी होता है, इसीलिए आप इन दोनों में कह सकते हो कि एच टू एस जो ज़्यादा एसिडिक होगा ओके अब नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पे इन डिफरेंशियल इक्वेशन जो है पूछा गया है एक्स जो है degree of and order is यहाँ पूछा गया है। तो सबसे पहले देखो यहाँ पे D two Y by D X उसके मतलब यहाँ पे डिग्री कितना है यहाँ पे ओके यहाँ पे डिग्री एंड ऑर्डर पूछा गया है ओके तो यहाँ पे ये मैथमेटिक्स क्वेश्चन है, इसे मैं नहीं करा रहा हूँ कि मैं भी यहाँ पे जो है अगर मिस्टेक हो जाती तो मेरी तरफ से ये फॉल्ट होगी, इसे मैं नहीं करा रहा हूँ, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन कराता हूँ। ये क्वेश्चन देखो क्या दिया हुआ है, स्टैंडर्ड ई एम एफ पूछा गया है ओके स्टैंडर्ड ई एम एफ पूछा गया है। एंड यहाँ पे देखो कैथो एनोड पे जो है एफ ई वाला है, एनोड पे एफ ई है एंड यहाँ पे कैथोड पे जो है आपका एस एन है। मतलब आपको पता है ई सेल जो होता है क्या होता है, E cathode minus E anode होता है ओके ई कैथोड माइनस है यहाँ पे ई एनोड होता है ओके एंड बोथ जो है यहाँ पे रिडक्शन पोटेंशियल प्रेजेंट होनी चाहिए। एंड कैथोड की वैल्यू आप देखोगे यहाँ पे तो एस एन वाले का जो है minus sorry plus zero point one five दिया हुआ है, माइनस जो है zero point seven seven okay. जब इसे सॉल्व कर लोगे तो ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, minus zero point six two okay, minus zero point six two आ जाएगी, यानी इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, the average speed of a molecule जो होता है ये होता है mainly root three R T by M होता है। क्या होता है, root three R T by M होता है। नॉर्मल गैसेस स्टेट का क्वेश्चन था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लेते हैं यहाँ पे, reaction of phenyl acetylene okay. यहाँ पे देखो क्या दिया हुआ है, ये फिनाइल एसिटिलीन दिया हुआ है, ये C triple bond C H okay.
अब इसे नाइन बी बी एन के साथ दे दिए, okay, nine B B N के साथ जब आप दे दोगे तो ये मेनली जो है आपका यहाँ पे फॉर्म करेगा। ये आपको देखो ये एंटी मार्कोनिकॉफ से जाता है एंड ये रिडक्शन करता है। ओके, तो यहाँ पे अगर आप चेक करोगे तो ये मेनली होगा, ये डबल बॉन्ड यहाँ लगा देना, यहाँ पे जो है सी के साथ एच एंड यहाँ पे जो है बी एच टू लगा देना एंड यहाँ पे जो है एच लगा देना। ओके, अब जब इसे H two O two and N O H दोगे ना तो यहाँ पे जो बी एच टू जो ग्रुप प्रेजेंट है ना, यहाँ पे, यहाँ पे जो B H two group present है, यहाँ पे जो है आपका ओ एच चला जाएगा। क्या आ जाएगा? ओ एच चला जाएगा। ओके, ओ एच चला जाएगा। तो जो फॉर्म हुआ है इसे हम यहाँ पे स्ट्रक्चर में आपको दिखाते हैं। ओके, ये आप यहाँ तक बना लेना, देखो हमारा फॉर्म हो जाएगा इस तरीके से, ये C double bond C and यहाँ पे ये ओ एच एंड यहाँ पे एच। अब देखो ये क्या होगा, तो कीटोन एंड टोटोमेरिज्म से जो है ये यहाँ पे चला आएगा एंड आपका फॉर्म हो जाएगा कुछ इस तरीके से। Okay, C H two C double bond O and ये एच, तो ये क्या हो जाएगा वन टू टू फिनाइल, ये टू फिनाइल जो है यहाँ पे एसीटल्डिहाइड, क्या हो जाएगा टू फिनाइल एसीटल्डिहाइड, यानी ऑप्शन नंबर जो इसका बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है यहाँ पे देखो, which one the following is incorrect दिया गया है। तो देखो इसे आप एलिमिनेशन टेक्निक से कर सकते हो। uh, यहाँ पे देखो इस तरीके से होता है, ये हो गया आपका, ओके, ये हो गया आपका फेरोसिन, ये इस तरीके से, इस तरीके से जो है आपका ये फेरोसिन हो गया। ओके, दोनों की हेप्टिसिटी जो है ईटा फाइव है, यहाँ भी जो है फाइव है। ओके, अब यहाँ पे अगर आप देखो तो यहाँ पे नेगेटिव, यहाँ पे फॉर्मल चार्ज माइनस वन होता है, यहाँ पे माइनस वन होता है, यानी ओवरऑल जो है आपका प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है, यानी यहाँ पे जो है आपका ऑक्सीडेशन स्टेट जो है प्लस टू है। And ferrocene can be used as a Grignard reagent. तो देखो यहाँ पे जो है अनपुलिंग इफेक्ट के थ्रू जो है आप कार्बन पे नेगेटिव लाने की कोशिश करते हो, तो यहाँ पे जो आपका नेगेटिव आ रहा है, मतलब ये आपका ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की तरह ऐड हो सकता है। एंड यहाँ पे जब ferrocene is an organometallic compound, जी हाँ ये तो हमें ऑर्गेनोमेटेलिक में ही पढ़ते हैं, तो ये आपका ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड है, मतलब यहाँ पे इनकरेक्ट है, ऑप्शन नंबर जो है ए है इनकरेक्ट स्टेटमेंट। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देखा, the ground state term for P R three positive. देखो पी आर थ्री पॉजिटिव पूछा गया होगा, तो पी आर के लिए अगर आप देखोगे तो ये होता है आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन एक्स ई होता है and four F three and यहाँ पे जो है फाइव डी जीरो एंड यहाँ पे जो है सिक्स एस टू होता है। ओके, इस तरीके से होता है। अब यहाँ पे अगर आप देखोगे पी आर थ्री पॉजिटिव तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री प्लस यहाँ पे जो है आपका एफ टू, यहाँ पे जो सॉरी यहाँ पे एफ टू हो जाएगा, पी आर थ्री पॉजिटिव के लिए जो है एफ टू बचेगा। अब एफ टू के लिए आप यहाँ पे जो है ग्राउंड स्टेट टर्म निकालो, तो देखो ये निकालते हैं हम यहाँ पे ये one two three four five six seven, okay, तो ये हो गया, ये minus three minus two one minus one zero one two three इस तरीके से हो गया। तो दो इलेक्ट्रॉन कितना हो गया, माइनस थ्री माइनस टू, ये हो जाएगा हमारा माइनस फाइव। अब यहाँ पे सॉरी यहाँ पे मोड हो जाएगा तो प्लस फाइव हो जाएगा। अब फाइव वैल्यू किसके लिए होता है वो दिखाते हैं हम सबसे पहले। ओके, देखो zero one two three four five है, यानी S P D F G and ये जो एच हो गया, मतलब यहाँ पर टर्म आने वाला है हमारा एच, यानी एच किसमें है, देखो बिना सॉल्व किए हमारा आंसर आ गया, बाकी आप सॉल्व करना टर्म एच आ गया and two S plus one से जो हम सॉल्व करेंगे तो दोनों इलेक्ट्रॉन कुछ इस तरीके से है, यानी यहाँ पे plus one by two plus one by two यानी वन हो गया, मतलब यहाँ पे two into one plus one is equal to हो गया हमारा थ्री, यानी थ्री एच हो गया। एंड एल माइनस आप जो है एल माइनस एस आप यहाँ पे कैलकुलेट करें ना, आपकी वैल्यू आ जाएगी। मैं यहाँ पे उसे सॉल्व नहीं कर रहा हूँ कि यहाँ पे थ्री एच फोर हमारा आ गया हमारा इस केस के लिए आंसर।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, द रिएक्शन ऑफ इथिलीन जो है ई ब्यूट टू इन, यानी हमें जो है ट्रांस दिया हुआ है। ओके, ये इस तरीके से ये सी एस थ्री दिया हुआ है एंड ये सी एस थ्री दिया हुआ है। अब जो है इसे आप B R two and C C L four साथ दोगे ना तो यहाँ पे मेनली प्रोडक्ट फॉर्म होगा आपका, यहाँ पे सी एस थ्री एंड यहाँ पे बी आर एंड यहाँ पे बी आर एंड ये आपका सी एस थ्री। तो ये मेनली होता है आपका मीजो। ओके, ये होता है मेनली आपका मीजो कंपाउंड जो है मेनली आपको यहाँ पे, अ, देखने को मिलता है। ओके, ये आपको मेनली जो है मीजो कंपाउंड जो है आपका यहाँ पे फॉर्म होता है। ओके, जब ट्रांस होगा तो मीजो फॉर्म होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, स्पेसिंग बिटवीन जो है, अ, एनर्जी किसके लिए कांस्टेंट होता है, तो हार्मोनिक ऑसिलेटर के लिए जो है one by two H nu जो है हर के लिए जो है कांस्टेंट होता है। ओके, हर के लिए जो है एच न्यू कांस्टेंट होता है, ई प्लस जो है यहाँ पे क्या होता है, अ, N plus one by two into H nu होता है एनर्जी की वैल्यू। जीरो लोगे तो one by two H nu, okay, one लोगे तो three by two H nu and यहाँ five by two H nu, तो सबकी एनर्जी गैप देखोगे तो one by two H nu ही आती है। ओके, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा यहाँ पे हार्मोनिक ऑसिलेटर। एंड यहाँ पे जो है नेक्स्ट क्वेश्चन हम, हम अपना लेते हैं। Okay, what is the coordination number जो है बीसीसी में जो है बीसीसी में कोऑर्डिनेशन नंबर होता है आपका एट होता है। क्या होता है, एट होता है, यानी इसका आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। तो नेक्स्ट के वीडियोस में जो हम बाकी क्वेश्चन कंप्लीट कर लेंगे एंड मिलते हैं इस तरह की वीडियो साथ में नेक्स्ट के वीडियोस में, तब तक के लिए धन्यवाद।